हेलो फ्रेंट्स मैं हुं टेक्निकल देवद और मैं आज आपको बताने वाला हूँ क्यो石ra मैं अगर ब्लेक प्रिंट आ रही है तो क्या करना चिये कि दिखिये मैं पहले इक प्रिंट निकालता हूँ और उसको बताता हूँ मैं आपको कि एसा प्रिंट आने पर क्या सॉल्यूशन करना चाहिए यह देखे दोस्तो पूरा ब्लैक प्रिंट आ रहा है थोड़ी सी अंदर दिख रही है लेकिन ब्लैक प्रिंट ज्यादा है तो उसके लिए क्या सॉल्यूशन है क्या करना चीए वह मैं पूरी आपको जानकारी देने वाला हूँ तो वीडियो को अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब निकिया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए लाइक निकिया है तो लाइक कर दीजिए मैं ऐसे वीडियो बनाते रहता हूँ क्यों से रह के बारे में, कैनों के बारे में, चरोस के बारे में, तो इसमें सब आपको इंफोमेशन step by step देने वाला हूँ, अगर आपको ऐसी प्रिंट आने पर क्या करना चीए, तो दोस्तो ये इसी black print आने का बहुत काराण होता है, ये को DP unit, drum unit और attitude board से भी ऐसा प्रिंट आ इसको हम पहले साइड में रख देंगे फिर यहां पर अंदर देखिए यह जो बी लिखा हुआ है यह दोनों बी को पकड़के इसको बाहर खीचना है यह है ड्रॉम उनिट इसका तो इसका ड्रॉम उनिट पहले तो आप क्लीन करके देख लो अगर क्लीन होने से अभी नहीं हो साप करके देख लो एक बार अगर उससे भी हो सकता है इसको कैसे बदलना है क्या करना है वह मैं आपको बताता हूं तो दोस्तों सबसे पहले यह हम ब्लॉक को निकाल लेंगे बार यहां से लोक है इसको हम एसे उपर उठा के फिर यहां से निकाल लेना है यह है इसका ग्री करेंगे तो दोस्तों इसको सबसे पहले हमें यह जो पटी इसको निकालना है इसको हम यह निकल गया पटी अभी अभी देखो यहां पे एक यहां पे लोके एक यहां पे और एक यहां पे यह तीनों लोक को में खोलना है खाली इससे तुछ करके आप निकाल लेगे कि इसका कवर आगया बाहर यह कवर बाहर आने के बाद यह जो इसका रोड दिख रहे हैं इसको थोड़ा सा उपर करना है और इसको खीच लेना है तो यह खीच लोगे यह सबसे इजी तरीका है प्रम चेंज करनेगा फिर यहां से आप क्रम को निकाल दीजिए यह क्रम इसका कि अब इसको भी बाहर निकाल देगे क्योंकि बढ़ कि इसका क्लीनिंग गड़ भी हमें Championship करना अ Coinừ यह पट्टी को आपको निकालना है तो निकाल सकते नहीं तो इसे तेने दो भी चलेगा यह इसकी क्लीनिंग ब्लेड इसके दो जो स्क्रू लग आ इसको हमें blele लेने हैं यह आती इसकी क्लिनिंग ब्लेड जब भी आप ड्रम चैंज करते हो तो इसको ऐसको चैंज कर देजे क्यों कि यह रम को क्लिनिंग करती है तो इसके लिए ही इसको चैंज करना पड़ी आप इसको मार्केट में इसली मिल जाता है इसको हम नया इंस्टोल कर देंगे जे देखिए इसमें थोरा यहां पर इंस्टोट देनी है इसको यह ब्लेड चेंज होगे यह अभी हम इसमें ड्रम इंस्टोट परेंगे ड्रम को कैसे लगाना है वह भी आपको बता देता हूं यह दोस्तो नया ड्रम नया ड्रम भी आपको मार्कर में इजीली मिल जाएगा यह दिखिए यह ड्रम यह इसके उपर कवर लगा है लेकिन पहले नहीं कोलता पहले लगा देते हैं बाद में इसको खोल लेंगे तो यह जो गेर वाला भाग है वह राइट साइड रोगाना है इ देखो देश्टो ड्रम लगा दिया है लेकिन यहां पे जो एक छोटा सा वो लिख जाओगा इसको आपको यहां पे सीधा लगाना है अगर वो नहीं लगा होगे तो फिर प्रॉड्यम होगे तो इसको इससे सीधा रखके फिर नीचे की साइड पूस करना है इससे सीधा रखने के बाद इसको नीचे की साइड पूस कर देना है ताकि ट्रम सही से बैठ साथ होगे देखिए एकडम करेक्ट लिया गया इसके बाद इसका जो कवर है यह कवर को लगा जाए अगर यह गयर को निकल जाए तो इसको भी आप वापस से आपको लगा देज देखिए और उसके बाद यह कवर आपको लगा देना है वापस से जैसे था वैसे पिर यहां पर जो यह पट्टी है उसको भी आपको लगा देना है नहीं लगगे परके अभी हम जो यह ड्रम के ऊपर और है उसका मुताल लेंगे अ पर हो देखने दोस्तों रख चाहिए बिल्ण नएक अ क्लिनिक ड्राश हो ब्लोब विलोगा के अभी लगा के देखते हैं प्रॉब्लम सॉल्व हुआ है या नहीं तो पहले ट्रामुनिट डाल दिया फिर यह टॉनर टार्टेट डाल दिया अभी हम एक प्रिंट आउट निकालेंगे यह देखिए दोस्तों एक दम कंप्लेक्ट पॉपी आइडी अगर वीडियो अच्छा लगा हो लाइक कीजिए सब्स्क्राइब कीजिए और शेर कीजिए तो देखिए ब्लैक प्रॉब्लम जो आ रहा था ब्लैक पॉपी का वो निकल गया है तूरा कंप्लेक्ट पॉपी हो गई है वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए और ऐसे वीडियो देखते रिए और सेर कीजिए